हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप, आप लोग सब मस्त होंगे एकदम और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, ठीक है। तो देखो बेटा, आज हम स्टार्ट करते हैं diversity in living worlds. जैसे कि हम लोगों ने nso का फर्स्ट जो चैप्टर लिया था that is cell, fundamental unit of life. Second chapter फिर हमने किया उसके बाद टिश्यूज, ठीक है, जिसमें हमने प्लांट टिश्यू और एनिमल टिश्यू को डिस्कस किया। Then आज हम स्टार्ट कर रहे हैं diversity in living organisms की जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी diversity के बारे में हम यहाँ पे पूरा पढ़ेंगे कि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं, कितने होते हैं, ठीक है, और उनको किस तरीके से क्लासीफाई किया गया। अलग अलग साइंटिस्ट आए थे बेटा जिन्होंने अलग अलग तरीके से उनको क्लासीफाई किया, ठीक है। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं लिविंग diversity, ठीक है, diversity in living organisms. तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं diversity of living organisms में। देखो बेटा, diversity की जब हम बात करते हैं तो हमारे काफ़ी टाइप के एनिमल्स होते हैं और प्लांट्स होते हैं, ठीक है। तो उन सबको क्या करते हैं हम, डिफरेंशिएट करते हैं। तो डिफरेंशिएट करने के लिए हमने यहाँ पर क्या किया कि जो प्लांट्स हैं उनको अलग कैटेगरी में रखा, एनिमल्स हैं तो उनको अलग कैटेगरी में रखा। तो उनको हमने अलग अलग क्यों रखा? हमने उनको अलग अलग इसलिए रखा बेटा ताकि हमें आइडेंटिफिकेशन में इजी रहे चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे मैं स्टार्ट कर रही हूँ diversity in living organism में, तो फर्स्टली हमें बोला गया है यहाँ पे कि too many to look at all species, हम बहुत सारी स्पीशीज को हम देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम बेसिकली समझते हैं what is diversity, ठीक है। Diversity का मतलब क्या होता है? Diversity का मतलब होता है बेटा वैरायटी ऑफ लिविंग्स या वैरायटी ऑफ फॉर्म्स। बहुत सारी जो वैरायटी होती है तो उनको हम diversity बोलते हैं, लेकिन हम यहाँ पर लिविंग की diversity पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, लिविंग फॉर्म ऑफ एनिमल्स, ठीक है। बहुत सारी फॉर्म्स को हम बोल देंगे diversity. तो यहाँ पर diversity में बेटा देखो, जैसे हम बात करें अर्थ की, तो ये हमारी अर्थ है मान लो, ठीक है। तो अर्थ में क्या होता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन दो रीजन होते हैं जो हार्म और मतलब ये यहाँ पर के वार्म होते हैं, बहुत ज़्यादा वार्म और ह्यूमिड एरिया होते हैं, ठीक है। आ, हमारी जो पूरी की पूरी अर्थ है उसके tropic of Cancer and tropic of Capricorn, ठीक है, ये दो एरिया होते हैं जो कैसे होते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ये दोनों एरिया बहुत ज़्यादा ह्यूमिड और वार्म होते हैं, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा लिविंग diversity मिलती है। क्लियर है? लिविंग लिविंग diversity क्यों मिलेगी यहाँ पर? क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा वार्म एंड ह्यूमिड एरिया है, और ह्यूमिड और वार्म एरिया होने की वजह से जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनको रहने में, उनकी हैबिटेट के अकॉर्डिंग वो एरिया बहुत अच्छे हैं, इसीलिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा मिलने वाली diversity है। इसीलिए हम इन रीजन्स को मेगा diversity वाले रीजन्स भी बोलते हैं। क्लियर है? Then उसके बाद जब हम आगे चलते हैं तो बोला गया है Look at similars among organism, हमने बहुत सारे ऑर्गेनिज्म देखे होंगे जो कुछ कुछ सिमिलर होते हैं एक दूसरे से, होते हैं, डेफिनेटली होते हैं। फिर बोला गया है similar living things grouped together. अगर जो ऑर्गेनिज्म सिमिलर है हम उनको क्या कर देते हैं, एक ग्रुप में प्लेस कर देते हैं, और जो ऑर्गेनिज्म डिफरेंट है हम उनको दूसरे ग्रुप में प्लेस करते हैं। यही diversity का मतलब है। फिर बोला गया है क्लासिफिकेशन करते हैं हम diversity में। फिर एक चीज आती है टैक्सोनॉमी। बेटा टैक्सोनॉमी की हम बात करेंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो हमारे एक साइंटिस्ट थे आर एच विटेकर, मैं उनके बारे में आगे बताऊंगी इस स्लाइड पे। आर एच विटेकर जो थे उन्होंने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया। उन्होंने क्या किया कि पूरी की पूरी diversity को पांच किंगडम्स में डिवाइड कर दिया। ठीक है, कौन कौन से kingdom? First one is Monera, second one is Protista, third one is Fungi, then Plantae और एनिमेलिया। ये फाइव किंगडम में उन्होंने क्या किया, पूरी की पूरी diversity को बांट दिया। ठीक है, तो यहाँ पर हम टैक्सोनॉमी की बात करेंगे बेटा, तो टैक्सोनॉमी क्या है, एक हायरार्की की तरह है। ठीक है, टैक्सोनॉमी में क्या होता है, किंगडम, फिर उसका फाइलम या डिवीजन, देन उसका क्लास, ऑर्डर, फैमिली, जीनस, कि किस जीनस से बिलोंग करता है, किस स्पीशीज से बिलोंग करता है, ये सब चीज़ें देखी जाती हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे थोड़ी सी बात कर लेते हैं टैक्सोनॉमी की। तुम्हें ये यहाँ पर पिरामिड दिख रहा होगा एक तरीके का, तो यहाँ पर सबसे देखो सबसे नीचे लिखा गया है किंगडम। किंगडम बहुत वाइड, बहुत वास्ट है, बहुत वास्ट है। ठीक है, जैसे किंगडम एनिमेलिया की मैं बात करूँ तो किंगडम एनिमेलिया में जो है बहुत वास्ट है, किंगडम एनिमेलिया बहुत बड़ा है। फिर उस किंगडम के बहुत सारे फाइलम्स हैं, हम यहाँ पे टेन फाइलम इसके यहाँ पे पढ़ेंगे। ठीक है, किंगडम एनिमेलिया को हम किंगडम फाइलम, फिर हम उसके फाइलम्स में डिवाइड करेंगे, देन उसके बाद उसकी क्लासेस होगी अलग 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 अलग, जैसे कि कॉर्डेटा की बात करूंगी मैं, एवीज, मैमल्स वगैरह, ये सारी क्लासेस होती हैं इसकी। ठीक है, फिर उसके बाद उसके ऑर्डर की बात करेंगे, फिर उसकी फैमिली की, किस फैमिली से बिलोंग करते हैं कुछ ऑर्गेनिज्म, फिर जीनस, फिर स्पीशीज। ठीक है, तो बेटा ये तो हो गया टैक्सोनॉमिक हायरार्की। अब यहाँ पर हम बात करेंगे हाईएस्ट टैक्सोन की, तो हमारा हाईएस्ट टैक्सोन होगा दैट इज किंगडम, और लोएस्ट टैक्सोन होगा स्पीशीज। तो यहाँ पर हम बात करेंगे बेटा किंगडम से स्पीशीज जाएंगे, जब हम किंगडम से कहाँ जाएं, स्पीशीज, तो सिमिलरिटीज क्या होगी यहाँ पर, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि किंगडम से स्पीशीज आने पर क्या होगा और स्पीशीज से किंगडम आने पर क्या होगा, सिमिलरिटीज और डिसिमिलरिटीज में क्या फर्क पड़ेगा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में मुझे आप बताना। ठीक है, फिर उसके बाद हम बात करते हैं अब नेक्स्ट, देखो आर एच विटेकर, जो हमारे रॉबर्ट विटेकर थे, एच विटेकर, उन्होंने क्या किया 1969 में उन्होंने जो हमारी पूरी की पूरी diversity थी उस diversity को फाइव ग्रुप्स में तोड़ दिया, ठीक है। कैसे? जैसे कि हम बात करेंगे Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, सबके बारे में हम अलग अलग बात करेंगे। पहले हम ये समझते हैं कि इन्होंने ऑर्गेनिजम्स को कैसे डिवाइड किया, किस बेसिस पे इन्होंने डिवाइड किया ऑर्गेनिजम्स को, ठीक है। तो यहाँ पर ऑर्गेनिजम्स को इन्होंने क्या किया, पहले तो प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स में डिवाइड कर दिया। अब आप पूछोगे मैम प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स क्या होते हैं? बेटा प्रोकैरियोट्स की बात करेंगे हम तो प्रोकैरियोट्स वो ऑर्गेनिज्म होते हैं या वो एनिमल्स होते हैं जिनमें जो उनका न्यूक्लियस है वो कंप्लीटली बना हुआ नहीं हो और उनमें जो सेल ऑर्गेनल्स हैं वो कंप्लीटली मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होते हैं, ठीक है। तो उनको हम बोलते थे प्रोकैरियोट्स। तो प्रोकैरियोट्स का फीचर हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि यहाँ पर क्या होंगे, सेल ऑर्गेनल जो होते हैं उनके ऊपर क्या नहीं होगी, मेम्ब्रेन एब्सेंट होगी या मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होंगे, ठीक है। सेकंड कैरेक्टर हम इसका यहाँ पे बोल सकते हैं कि इनका जो न्यूक्लियस है वो कैसा होगा, completely well developed, well developed नहीं होगा, ठीक है। तो इसीलिए हम प्रोकैरियोट्स के न्यूक्लियस को हम बोलते हैं न्यूक्लियोइड। क्या बोलते हैं हम? न्यूक्लियोइड। क्लियर है? दैट इज न्यूक्लियोइड, ठीक है। फिर अब हम बात करते हैं ऑर्गेनिजम्स में यू, ये तो हो गए हमारे प्रोकैरियोट। अब हम बात करते हैं यूकैरियोटिक एनिमल्स की। बेटा यूकैरियोट्स को इन्होंने कैसे डिवाइड किया? जैसे प्रोकैरियोट में इन्होंने बात की कि सेल ऑर्गेनल्स और जो थे ना वो मेम्ब्रेन बाउंड नहीं थे और न्यूक्लियस जो था वो वेल डेवलप्ड नहीं था, लेकिन यूकैरियोट में क्या होगा, जस्ट इसका उल्टा हो जाएगा। जो सेल ऑर्गेनल्स होंगे, सेल ऑर्गेनल्स वो क्या होंगे, मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगी उनपे या मेम्ब्रेन बाउंड होंगे, ठीक है। उसके बाद इनका जो न्यूक्लियस होगा वो वेल डेवलप्ड होगा, वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस। क्लियर है? न्यूक्लियस, ठीक है, वेल डेवलप्ड इनका न्यूक्लियस होगा और जो सेल ऑर्गेनल्स होंगे वो मेम्ब्रेन बाउंड होंगे, इसीलिए इनको यूकैरियोट बोला। और यहाँ पर न्यूक्लियस के अंदर क्या होगा, न्यूक्लियोलस, जिसके बारे में हमने पढ़ा था सेल वाले चैप्टर में कि जो न्यूक्लियोलस है उसकी डिस्कवरी किसने की, फोंटाना ने की थी, ठीक है। फिर उसके बाद इन्होंने क्या किया, जो प्रोकैरियोट्स थे उनमें सारे के सारे बैक्टीरिया, जितने भी अर्थ पे जितने भी बैक्टीरिया थे सारे के सारे बैक्टीरिया को इसमें रख दिया, और बैक्टीरिया के अलावा जितने भी ऑर्गेनिज्म सब बच रहे हैं उनको सबको यूकैरियोट्स में डाल दिया, ठीक है। सेम चीज अब इन्होंने क्या किया, यूकैरियोट्स को भी दो पार्ट्स में डिवाइड किया। First one is unicellular, then second one is multicellular. जो ऑर्गेनिज्म सिंगल सेल से मिलकर बना हुआ था उनको इन्होंने यूनिसेलुलर में प्लेस कर दिया, लेकिन जो ऑर्गेनिज्म एक से ज्यादा सेल से मिलकर बना हुआ था उसको इन्होंने मल्टी सेलुलर में प्लेस कर दिया। दो कैटेगरी इन्होंने बनाई थी, ठीक है। तो यूनिसेलुलर में हम बात करेंगे जितने भी हमारे प्रोटिस्टा ग्रुप के मेंबर्स थे, ठीक है। मोनेरा में तो सारे बैक्टीरिया हमारे आ गए, all bacteria include in Monera. लेकिन प्रोटिस्टा की हम बात करेंगे तो जितने भी ऑर्गेनिज्म हमारे यूनिसेल्यूलर यूकैरियोट, एग्जाम्पल के लिए हम बात करेंगे यहाँ पे अमीबा की, पैरामीशियम की, ठीक है। तो जितने भी हमारे यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक हमारे जो ऑर्गेनिजम्स हैं उन सबको उन्होंने कहाँ डाल दिया बेटा, प्रोटिस्टा के अंदर डाल दिया, ठीक है। प्रोटिस्टा किंगडम के अंदर उन्होंने यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स को डाल दिया। फिर अब उन्होंने क्या किया, यूकैरियोट्स की दो कैटेगरी बनाई थी, यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर। यूनिसेलुलर में तो सारे प्रोटिस्ट को डाल दिया, लेकिन मल्टीसेलुलर को इन्होंने फिर फर्दर दो पार्ट्स में डिवाइड किया सेल वॉल के बेसिस पे, ठीक है। सेल वॉल की बात करें अगर हम यहाँ सेल वॉल के बेसिस की बात करें तो यहाँ पर जिनके पास सेल वॉल थी उनको विद सेल वॉल में डाल दिया, जिसमें हम डाल देंगे यहाँ पे फोटो ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक में, ठीक है, उनको भी अलग अलग डाल दिया इन्होंने। फिर यहाँ पर बात करेंगे मल्टी सेलुलर में विदाउट सेल वॉल, तो विदाउट सेल वॉल की हम बात करेंगे तो बेटा एनिमल्स की हम बात करें तो एनिमेलिया किंगडम के किसी भी ऑर्गेनिज्म में सेल वॉल नहीं होती है, ठीक है। ये हमारा फीचर है कि सेल वॉल क्या होगी, हमेशा एब्सेंट होगी, ठीक है, एब्सेंट। और जो एनिमेलिया के मेंबर्स हैं उनमें सभी में क्या होगा, सेल वॉल एब्सेंट होने के साथ साथ ये यूकैरियोट्स हैं और मल्टी सेलुलर है। तीन चीजें हमें यही याद करने को मिल गई, सेल वॉल, मल्टी सेलुलर और यूकैरियोट्स, ठीक है। फिर हम यहाँ पे बात करते हैं विद सेल वॉल, जिनके पास सेल वॉल थी उनको कैसे इन्होंने डिवाइड किया। इन्होंने सेल वॉल वालों को भी दो ग्रुप में डिवाइड किया, एक तो वो जो खुद का फूड खुद बना रहे हैं, दैट इज प्लांट्स, ठीक है, तो प्लांटे ग्रुप में डाल दिया। जो लोग खुद का फूड खुद बना रहे थे उनको इन्होंने ग्रुप प्लांटे में डाल दिया। अब इन्होंने खुद का फूड खुद कैसे बनाया, जब इनके पास क्लोरोफिल पिगमेंट प्रेजेंट होगा तभी तो ये फूड बनाएंगे। ऐसा तो नहीं है कि हम लोग जो एनिमल्स है हम लोग जाके धूप में खड़े हो गए, आ जाओ आ जाओ, सूर्य आ गया हमारे ऊपर और हम लोग फूड बना रहे हैं, ऐसा नहीं होता कभी भी, ठीक है। जो प्लांटी ग्रुप के मेंबर्स हैं उनके पास क्लोरोफिल नाम का एक पिगमेंट प्रेजेंट होता है, क्लोरोफिल जो क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता है, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट। तो यहाँ पर this is this is a type of plastid. तो यहाँ पर क्या होगा, जो प्लांट्स है उनमें सारे के सारे किसको रख दिए इन्होंने, जो खुद का फूड खुद बना रहे थे, मतलब फोटो ऑटोट्रॉफ, जो फोटोट्रॉफिक या बोल सकते हैं हम उनको, जो खुद का फूड खुद सिंथेसाइज करें या जो फोटोसिंथेसिस करते हैं उनको हम प्लांट्स बोलते हैं, ठीक है। ऑल ग्रीन प्लांट्स इसमें आ जाएंगे। फिर हम बात करते हैं सेल वॉल में हेटेरोट्रॉफिक में। हेटेरोट्रॉफिक में अब हम बात करेंगे बेटा फंजाइज की, जो सैप्रोफिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन करती है, क्लियर है। तो यहाँ पर जो बेटा फंजाई है इसको क्या करा, सेल वॉल के बेसिस पे डिफरेंशिएट किया था। यहाँ पर जो सेल वॉल प्रेजेंट थी बेटा प्लांटे में वो थी सेल्यूलोज एंड हेमी सेल्यूलोज की। किसकी बनी हुई थी, हम लिख लेते हैं यहाँ पर सेल्यूलोज and hemicellulose, hemicellulose. फिर हम बात करेंगे हेटेरोट्रॉफिक की। तो हेटेरोट्रॉफिक में इन्होंने कैसे डिवाइड किया, यहाँ पर इनकी जो सेल वॉल थी वो बनी हुई थी काइटिन की, लेकिन इनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन इससे डिफरेंट था, तो इन्होंने यहाँ पे मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पे दोनों को डिफरेंशिएट किया। हम यहाँ पे बात करेंगे बेटा प्रोकैरियोट्स में, तो यहाँ पर भी सेल वॉल मिलती है बैक्टीरिया में, जो मिलती है पेप्टिडोग्लाइकेन की, ठीक है, ग्लाइकेन। क्लियर हो गया। तीन जगह हमें यहाँ पे क्या मिल रही है, सेल वॉल मिल रही है, तीन चार जगह यहाँ पे मिल रही है पेप्टिडोग्लाइकेन की। प्रोटिस्टा में सेल वॉल नहीं होती है क्योंकि ये भी एक तरीके के एनिमल्स ही हैं, चाहे ये प्रोटिस्ट है, लेकिन प्रोटिस्ट हम किसको बोलते हैं, first, first animal, first animal जो अर्थ पर आए उनको हम बोलते हैं first animal, that is protist, जो जिसमें प्रोटोजोआ आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गए हमारे on the basis of cell wall, mode of nutrition, ठीक है। तो ये आर एच विटेकर ने एक हमारी पूरी की पूरी Diversity को फाइव किंगडम्स में क्लासीफाई किया। First one is Monera, then Protista, Plantae, Fungi और एनिमेलिया। ये फाइव किंगडम्स जो आर एच विटेकर ने बनाए थे। अब उसके बाद हम चलते हैं बेटा इनके डिफरेंसेस की बात करते हैं एक बार, ठीक है। आर एच विटेकर ने जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था उसमें इन्होंने क्या किया था कि हमारे जो पूरी की पूरी Diversity उसको मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया में डिवाइड किया था। तो फर्स्ट ग्रुप जो होगा हमारा that is Monera, second Protista, third kingdom जो होगा फंजाई, फोर्थ किंगडम प्लांट्स और फिफ्थ किंगडम एनिमल्स वाला होगा। क्लियर है। अब यहाँ पर हम मोनेरा की बात करते हैं। वैसे हम लोग पिछली स्लाइड पे डिस्कस कर चुके हैं, बट फिर भी हम एक बार यहाँ पर देखते हैं कि और क्या-क्या चीज़ें हम हमें देखने को मिलती है मोनेरा ग्रुप में, ठीक है। तो मोनेरा के फीचर्स हैं कि मोनेरा आर प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया। क्यों बोला? क्योंकि उनमें प्रिमिटिव टाइप का न्यूक्लियस प्रेजेंट है, ठीक है, जो कंप्लीटली बना हुआ नहीं है, वेल डेवलप्ड नहीं है। Some make us sick but many more help us, they don't have a true nucleus. इनके पास ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता है। फिर हम बात करेंगे प्रोटिस्ट की, जो कैसे होते हैं, यूनिसेल्युलर होते हैं, यूनिसेल्युलर होते हैं, साथ ही साथ ये क्या है, यूकैरियोट्स हैं। यूकैरियोट्स क्या है ये, यूकैरियोट्स, और ये क्या है, प्रोकैरियोट्स, ठीक है, prokaryotes. What is prokaryotes and eukaryote? Pro मतलब primitive type of karyotes, karyotes मतलब न्यूक्लियस, ठीक है, प्रिमिटिव टाइप ऑफ न्यूक्लियस जिसमें मिलेगा वो प्रोकैरियोट्स है, बाकी सब यूकैरियोट्स है। तो यहाँ पर हम डिफरेंस करके अगर बताएं तो यहाँ पर ये बोल सकते हैं कि मोनेरा जो है बस वो ही प्रोकैरियोट्स है, बाकी सब यूकैरियोट्स है। क्लियर है।
देन फिर हम आगे चलते हैं प्रोटिस्टा में। तो यहाँ पर बोला गया है कि प्रोटिस्ट आर यूजुअली स्मॉल होते हैं, सिंगल सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ लिख दिया है यूनिसेलुलर, ठीक है, सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म है that can contain qualities of both plants and animals together. जो प्रोटिस्टा के एनिमल्स होते हैं बेटा, उनमें मोस्टली प्लांट्स और एनिमल्स दोनों के कैरेक्टर्स प्रेजेंट होते हैं। तो हम यहाँ कह सकते हैं प्रोटिस्टा को connecting link between animals and plants, ठीक है। देन हम बात करें यहाँ पे फंजाई की। Fungi is the third kingdom, ठीक है, थर्ड बिगेस्ट किंगडम, जिसमें हम बात करेंगे इनमें जो सेल वॉल होगी वो काइटिन की बनी होगी, और फंजाई को हम यूनिसेल्यूलर और मल्टी सेल्यूलर दोनों बोलते हैं। अब आप कहोगे मैम क्यों बोलेंगे, क्योंकि फंजाई तो हमेशा ऑलवेज सारी की सारी फंजाई मल्टी सेलुलर होती है, बट एक एक्सेप्शन हम यहाँ पर पढ़ने, पढ़ते हैं बेटा, दैट इज यीस्ट। यीस्ट जो क्या होती है हमारी यूनिसेलुलर फंजाई होती है, बाकी सारी फंजाई हमारी मल्टी सेलुलर होगी। क्लियर है? तो यहाँ पर बोला गया फंजाई आर नॉट प्लांट्स और एनिमल्स, ये ना तो प्लांट है ना एनिमल है, as many like to think, ठीक है। दे आर मशरूम्स इसमें हम बोल देंगे, यीस्ट इसमें हम बोल देंगे। मशरूम जो होती है एडिबल भी होती है, नॉन एडिबल भी होती है, ठीक है। मशरूम्स, यीस्ट, टॉड, यहाँ पे बोला गया toadstools and moulds, slime moulds वगैरह जो होती है, ठीक है, दैट ग्रो ऑन ब्रेड। ये क्या करती है, ब्रेड पर ग्रो करती है, ग्लूकोज जहां पर ग्लूकोज सरफेस होगी ना, ये वहां पर ग्रो करेगी, ठीक है। ये लेदर पे ग्रो करती है, वार्म एंड ह्यूमिड एरियाज में प्रेजेंट होती है, ठीक है। They have a cell wall, ठीक है, जो बनी हुई होती है काइटिन की, इनके पास सेल वॉल होती है जो काइटिन की बनी हुई होती है। फिर हम बात करेंगे, ये तो हमारे तीन ग्रुप हो गए, that is Monera, Protista and fungi. फिर अब हम बात करते हैं बेटा फोर्थ ग्रुप की, जो सबसे बड़ा ग्रुप है, दैट इज प्लांट्स, ठीक है। प्लांट्स के बारे में अगर हम बात करें बेटा, तो प्लांट्स जो हैं सबसे पहले अपना फूड खुद सिंथेसाइज करते हैं, तो ये हम बोल सकते हैं कि दीज आर फोटो ऑटोट्रॉप, ठीक है, फोटो ऑटोट्रॉप्स, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये केमिकल्स, ये जो यहाँ पर क्या करते हैं, जो प्लांट्स हैं वो सन से अपनी एनर्जी लेते हैं और फिर क्या करते हैं, क्लोरोफिल की प्रेजेंस में अपना फूड सिंथेसाइज करते हैं। यहाँ पर हम इसके लिए बोल सकते हैं ये क्या करते हैं, H two O plus C O two in the presence of sunlight and chlorophyll, ये क्या बना लेंगे, सी टू एच फाइव नहीं, C two C six H twelve, C two C six H twelve O six, ठीक है, ये बनाते हैं ग्लूकोज, ठीक है। क्या बनाएंगे ये, ग्लूकोज बना लेंगे। तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं प्लांट्स, अपना फूड खुद सिंथेसाइज कर रहे हैं, इसीलिए हम इनको क्या बोलते हैं, फोटो ऑटोट्रॉफ। तो इसी, इसी बेसिस पे, मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पे ही तो जो हमारे आर एच विटेकर थे उन्होंने अलग अलग किंगडम बनाए, ठीक है। तो यहाँ पर बोला गया है we recognise plants because they are usually green in colour. क्यों होता है भाई उनका ग्रीन कलर, आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। ये तो हम लोग फिफ्थ क्लास से सिक्स्थ क्लास से पढ़ते हुए आ रहे हैं, ठीक है।
This is because they contain chlorophyll to photosynthesis and therefore make their own food. They are autotrophic and have a cell wall. और इनकी जो सेल वॉल बनी हुई होगी वो किसकी होगी? सेल वॉल। यहाँ पर हम लिख देंगे सेल्यूलोज एंड हेमी सेल्यूलोज की इनकी सेल वॉल बनी हुई होती है। मतलब यहाँ पे दो ग्रुप हमने पढ़े हैं जिनमें अभी तक सेल वॉल प्रेजेंट नहीं है, एक तो प्रोटिस्टा और एक एनिमल्स। प्लांटी में प्रेजेंट है, फंजाई में प्रेजेंट है, मोनेरा में प्रेजेंट है। मोनेरा में प्रेजेंट है पेप्टिडो ग्लाइकेन की, ठीक है। यहाँ पर फंजाई में हमारी मिल रही थी काइटिन की, और यहाँ पर हमारी मिल रही है किसकी? सेलुलोज एंड हेमिसेलुलोज की। प्रोटिस्टा में सेल वॉल नहीं होती है। फिर हम बात करते हैं किंगडम एनिमेलिया की। किंगडम एनिमेलिया, बेटा मुझे ये बताओ कमेंट सेक्शन में कि हम लोग कौन से किंगडम से बिलोंग कर रहे हैं इसमें, ठीक है, जल्दी जल्दी बताओ। यहाँ पर देखो animals can come in all shapes और फॉर्म्स। बेटा एनिमल्स जो होते हैं अलग अलग शेप में होते हैं, अलग अलग फॉर्म्स में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और from humans to corals to snail to sharks to sea anemones, ये सब क्या है? एनिमल्स हैं, ठीक है। ये सब अलग अलग शेप में प्रेजेंट होते हैं। Don't have a cell wall and are mostly mobile. इनके पास कोई सेल वॉल नहीं होती है और ये कैसे होते हैं? मोबाइल होते हैं, ठीक है। इनमें मोबाइलिटी प्रेजेंट होती है। तो ये तो हो गया हमारा पूरा का पूरा फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। मैंने सारे डिफरेंसेस करके आप लोगों को बता दिया है किस तरीके से डिफरेंसेस होंगे। अब यहाँ पर हम diversity पढ़ने के लिए बेटा एनिमेलिया और प्लांटी किंगडम को पूरा का पूरा अकॉर्डिंग टू क्लास नाइन्थ एनसीईआरटी हम लोग प्लांट किंगडम और एनिमल किंगडम को पूरा पढ़ेंगे। इन तीनों किंगडम के बारे में हम बस इतना ही पढ़ेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो हम let let's start kingdom plant, ठीक है। प्लांट किंगडम की बात करते हैं बेटा। अच्छा मुझे ये बताओ प्लांट किंगडम का नाम सुनते ही आप लोगों के दिमाग में क्या आता है? जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। अभी मैंने इतना सारा समझाया, प्लांट किंगडम का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में क्या आया फटाफट से? क्या कि फोटोसिंथेसिस करते हैं, है ना? हाँ बिल्कुल करेक्ट। क्या करते हैं ये? फोटोसिंथेसिस करते हैं, ठीक है। Photosynthesis in the presence of sunlight and chlorophyll, ठीक है। यहाँ पर ये क्लोरोफिल और सनलाइट के प्रेजेंस में फोटोसिंथेसिस करके अपना फूड खुद बनाएंगे, इसीलिए हम इनको क्या बोल रहे हैं? प्लांट्स बोल रहे हैं, ठीक है। ऑल ग्रीन प्लांट्स कहाँ आ जाएंगे? प्लांट किंगडम में आ जाएंगे। अब हम यहाँ पे बात करते हैं बेटा, प्लांट किंगडम को दो सब किंगडम्स में डिवाइड किया गया है। First one is cryptogame, second one is phanerogame. बेटा क्रिप्टोगेम में उन प्लांट्स को रखा गया, उन प्लांट्स को प्लेस किया गया है जिनके पास क्या नहीं है, सीड नहीं है। अब मुझे एक बात बताओ, जिन प्लांट्स के पास सीड नहीं है क्या उनके पास फ्लावर प्रेजेंट होगा? कमेंट सेक्शन में आंसर दो। With plants without seed and without फ्लावर, ठीक है, फ्लावर भी इसमें प्रेजेंट नहीं होगा। लेकिन हम बात करेंगे फेनेरोगेम की तो जस्ट इसका उल्टा होगा, यहाँ पर seed bearing plants and flower bearing plant, ठीक है, सीड बियरिंग और फ्लावर बियरिंग प्लांट हम इनको बोलते हैं। किसको? फेनेरोगेम को। लेकिन क्रिप्टोगेम में ना तो सीड प्रेजेंट होगा ना फ्लावर प्रेजेंट। अब हम बात करते हैं बेटा इसके फाइव डिविजन्स होते हैं, किंगडम प्लांटी के फाइव डिवीजन होते हैं, कौन कौन से होंगे? थैलोफाइट्स, याद करते चलो मेरे साथ, थैलोफाइट फर्स्ट क्या है? Thallophyte, second bryophyte, third pteridophytes, fourth, uh, gymnosperm, फिर एंजियोस्पर्म। क्या है फर्स्ट? क्या है हमारा? Thallophyte, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm and angiosperm. अब हम इनको देखेंगे किस बेसिस पे इन लोगों इनका डिवीजन किया गया है। अब बेटा हम बात करेंगे थैलोफाइट्स की और किसकी? एंजियोस्पर्म की। बेटा थैलोफाइट्स, थैलोफाइटा से एंजियोस्पर्म तक जब हम जाते हैं तो क्या होता है, जो प्लांट है वो क्या हो जाएंगे, अब और ज्यादा इवॉल्व हो जाएंगे और ज्यादा अच्छे हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे सबसे लोअर जो प्लांट है हमारे, दैट इज थैलोफाइटा। थैलोफाइटा की हम बात करें बेटा तो थैलोफाइटा में रूट, स्टेम और लीफ डिफरेंशिएटेड नहीं होती है, मतलब कि थैलोफाइट्स की जो बॉडी होती है वो रूट, स्टेम एंड लीफ में डिफरेंशिएट नहीं होती है, ठीक है। एक थैले की जैसी स्ट्रक्चर होती है, थैलोफाइटा से याद रख सकते हैं हम, थैलस लाइक स्ट्रक्चर, थैले की जैसी इसमें स्ट्रक्चर होती है। देन हम बात करेंगे ब्रायोफाइट्स। ब्रायोफाइट्स जो होते हैं थैलोफाइटा से एडवांस होते हैं। यहाँ पर क्या होगा बेटा, रूट, स्टेम और लीफ जो होंगे वो डिफरेंशिएटेड होंगे, क्लियरली विजिबल होंगे, रूट अलग, लीफ अलग, स्टेम अलग, लेकिन सीड इनमें अभी भी नहीं है तो फ्लावर नहीं होगा, ठीक है। पर हम बात करते हैं टेरिडोफाइट्स की, तो यहाँ पर बेटा रूट, स्टेम और लीफ डिफरेंशिएट होते हैं, क्योंकि वो तो यही होगी ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइटा से एडवांस है हमारा टेरिडोफाइट्स, ठीक है। तो ब्रायोफाइटा में अगर रूट, स्टेम और लीफ डिफरेंशिएटेड है तो टेरिडोफाइटा में भी ऑब्वियसली होंगे। बट यहाँ पर एक एक्सटर्नल या एक्स्ट्रा फीचर जो हम यहाँ पे कह सकते हैं, दैट इज वाटर वैस्कुलर, या फिर हम डायरेक्टली लिख देंगे वैस्कुलर सिस्टम। क्या लिखेंगे हम यहाँ पे? वैस्कुलर सिस्टम, ठीक है, वैस्कुलर सिस्टम यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। जो हमारे टेरिडोफाइट्स होते हैं, टेरिडोफाइट्स में क्या होता है बेटा, वैस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट होगा, लेकिन ब्रायोफाइट्स और थैलोफाइट्स में अभी तक वैस्कुलर सिस्टम नहीं आया है। यहाँ पर रूट, स्टेम और लीफ डिफरेंशिएटेड ही नहीं थे, यहाँ पर डिफरेंशिएटेड हो गए, बट यहाँ पर एक एक्स्ट्रा फीचर आ गया, दैट इज वैस्कुलर सिस्टम, ठीक है। वैस्कुलर सिस्टम यहाँ पर प्रेजेंट होगा फॉर कंडक्शन, ठीक है। हमने टिश्यू में पढ़ा था कि कैसे कंडक्शन होता है, कौन कंडक्शन करता है, ठीक है।
फिर हम बात करते हैं क्रिप्टोगेम हमारा यही खत्म होता है। फिर हम बात करते हैं फेनेरोगेम्स की। तो फेनेरोगेम्स की हम बात करें बेटा तो सीड बियरिंग प्लांट होते हैं, फ्लावर बियरिंग प्लांट होते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, दैट इज जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म, इसको हमने दो कैटेगरीज में डिवाइड किया है। जिम्नोस्पर्म की हम बात करें बेटा तो जिम्नोस्पर्म में क्या होगा, यहाँ पर सीड तो है बट अभी फ्लावर जो है वो कंप्लीटली बने नहीं है, ठीक है, यहाँ पर नहीं है, लेकिन एंजियोस्पर्म में बन जाएंगे। तो यहाँ पर एंजियोस्पर्म को हम दो कैटेगरीज में फिर डिवाइड करते हैं, दैट इज मोनोकॉट और डायकॉट। अब हम किस बेसिस पे मोनोकॉट और डायकॉट बोल रहे हैं बेटा? मोनोकॉट हम उनको बोलेंगे जिनमें, जिनका जो सीड है वो सिंगल कॉटिलेडॉन हो, सिंगल कॉटिलेडॉन, जैसे कि राइस की हम बात करें, वीट की हम बात करें, ठीक है, तो ये क्या है, सिंगल कॉटिलेडॉन, तो वो हमारे मोनोकॉट हो जाएंगे, मस्टर्ड, ठीक है। लेकिन हम बात करेंगे डायकॉट की, जिनका सीड दो कॉटिलेडॉन का बना हुआ, डबल कॉटिलेडॉन हो उसमें, तो उसको हम बात करेंगे डायकॉट्स में। मोनोकॉट्स में मेनली ग्रासेस वगैरह आ जाएगी हमारी, ठीक है, और पल्सेस वगैरह, लेग्यूमिनस प्लांट्स आ जाएंगे, ठीक है। लेकिन डायकॉट में जिनमें दो, सॉरी डायकॉट में क्या आ जाएंगे हमारे लेग्यूमिनस प्लांट्स, ठीक है, यहाँ पर हमारी ग्रासेस रहेगी, ये याद रख लेना, ठीक है, इतना याद रख लेना। ये तो हमारे हो गए प्लांट किंगडम में किस तरीके से क्लासीफाई, किस तरीके से क्रिप्टोगेम्स और फिनेरोगेम्स को अलग अलग रखा गया, कैसे फाइव डिविजन्स यहाँ पर दिए गए। अब हम आगे बात करते हैं बेटा कि जो प्लांट्स है उनका जो उनका क्लासिफिकेशन है वो कैसे किया गया। देखो प्लांट्स की हम बात करें, do not have differentiated plant body into root, stem and leaf. मैंने यही बोला था कि जिनके पास रूट, स्टेम एंड लीव्स नहीं है उनको अलग में रखा गया, दैट इज थैलोफाइट्स। ये हो गया हमारा फर्स्ट, जिसमें सारी की सारी एल्गीज आ जाएगी, ठीक है। फिर हम बात करेंगे हैव डिफरेंशिएटेड प्लांट बॉडी, जिनकी बॉडी, जो इनकी जो पूरी की पूरी बॉडी डिफरेंशिएटेड हो, किसमें, रूट में, स्टेम में एंड लीफ में, तो वो सब किसमें आ जाएंगे हमारे डिफरेंशिएटेड प्लांट बॉडी में। और उसमें हमारे दो होते हैं जिनमें water vascular system present, sorry जिनमें वैस्कुलर सिस्टम ना हो और एक जिसमें वैस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट हो। अब जिसमें वैस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट नहीं है वो हमारे कौन से थे, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी से आंसर बताओ। अब देखो यहाँ पर क्या हो गया, have differentiated body without vascular system, जिसमें हमारे के पूरे के पूरे ब्रायोफाइट्स आ गए, दैट इज सेकेंड डिवीजन, ठीक है। फिर विद वैस्कुलर सिस्टम की बात करेंगे तो हमारे क्रिप्टोगेम्स, क्रिप्टोगेम्स में जो हमारा थर्ड वाला डिवीजन था वो था हमारा टेरिडोफाइट्स, तो ये हमारा थर्ड डिवीजन हो गया टेरिडोफाइट्स, जिसमें वैस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट था। मैंने अभी जस्ट पिछली स्लाइड पे बताया, और लेकिन इनमें सीड अभी भी नहीं है, वैस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट है बट सीड अभी भी एब्सेंट है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं जिनमें सीड प्रेजेंट हो, दैट इज फिनेरोगेम्स, ठीक है। फिनेरोगेम्स में क्या होगा बेटा, यहाँ पर दो चीजें होंगी, एक तो नेक्ड सीड और एक जिनमें सीड कोट प्रेजेंट हो, ठीक है। एक तो नेक्ड सीड जिसमें हमारे सारे के सारे जिम्नोस्पर्म वाले आ जाएंगे, ठीक है, that is four division. Gymnosperm में जिनमें जो सीड है उनके ऊपर कोई कवरिंग प्रेजेंट नहीं हो, नेकड सीड इनमें प्रेजेंट हो, तो उनको हम क्या बोल देंगे, जिम्नोस्पर्म। बट जिनके ऊपर सीड की कवर, सीड के ऊपर कवरिंग हो उसको हम एंजियोस्पर्म बोलते हैं, या फिर हम इनको बोल देंगे सीड्स इनसाइड फ्रूट्स, ठीक है। फ्रूट के अंदर मतलब यहाँ पर क्या होगा, सीड प्रेजेंट होगा, तो एंजियोस्पर्म, इसको हम बोल देंगे फिफ्थ डिवीजन। अब एंजियोस्पर्म को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया, that is monocots और डायकॉट्स। मोनोकॉट्स में हमने बोला bear seed with one cotyledon, single cotyledon होगा तो मोनोकॉट हो जाएगा और दो कॉटिलिडॉन होंगे तो डायकॉट्स हो जाएंगे। मोनोकॉट्स का एग्जाम्पल हम यहाँ पे लिख सकते हैं ग्रासेस, ठीक है। यहां हम लिख देंगे डायकॉट्स में पल्सेस, ठीक है, पल्सेस, ठीक है। क्लियर, आई थिंक इतना आप लोगों को क्लियर है, मेरे हिसाब से आप लोगों को कोई डाउट नहीं होना चाहिए इतने में। एक बार देख लो फटाफट से, फटाफट देख लो एक बार, कोई डाउट नहीं है इसमें, ठीक है। चलें आगे अब। हाँ, अब हम एक एक डिवीजन को यहाँ पर डिस्कस करते हैं क्या है। देखो थैलोफाइट्स की हम बात करें, एल्गी, बेटा ये एल्गी ऐसे हम लोगों ने कई बार, हम लोगों ने, हाँ, हम लोग गांव में जाते हैं किसी भी नदी वगैरह में, हम लोगों ने ऐसे देखा होगा, तालाब वगैरह जो होते हैं जहाँ रुका हुआ पानी होता है ना, जैसे हम यहाँ कोटा की बात करें तो जो हमारा केएसटी वाला एरिया है, तो वहां पर क्या है, ऐसे यहाँ ऐसे जो ऐसे बड़े बड़े क्या रहते हैं, एल्गीज प्रेजेंट होते हैं वाटर के ऊपर, ठीक है, वाटर सरफेस पे। तो यहाँ पर हम बात करते हैं थैलोफाइट्स की। थैलोफाइट्स क्या होते हैं बेटा, एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं, they are aquatic, found in moist और वेट प्लेसेस, वेट प्लेसेस पे प्रेजेंट होंगे ये, मोस्ट प्लेसेस पे प्रेजेंट होंगे, ठीक है। सेकंड हम बात करेंगे दे आर ऑटोट्रॉफिक, भाई फूड बनाएंगे ये अपना, ठीक है। प्लांट किंगडम के जितने भी मेंबर है सब अपना फूड बनाते हैं, इसीलिए हम क्या बोल देंगे उनको, ऑटोट्रॉफिक, ठीक है। खुद का फूड खुद सिंथेसाइज कर रहे हैं, इसीलिए autotrophic. And the reserve food is generally starch. देखो बेटा, ये जब भी हम बात करें प्लांट्स की, तो ये जब भी फूड बनाते हैं ना, तो फूड ये ग्लूकोज की फॉर्म में बनाते हैं, लेकिन प्लांट्स जब अपना फूड को स्टोर करके रखता है खुद की बॉडी में, तो वो स्टार्च की फॉर्म में स्टोर करेगा। क्लियर है ये पॉइंट? ठीक है, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए एक एक चीजें। They consist of a cellulose cell wall around their cells. यहां पर इनकी जो सेल है उसके अराउंड एक सेल वॉल होगी और उस सेल वॉल को हम बोलेंगे किसकी बनी हुई है cell wall, cellulose and हेमी सेल्यूलोज। तो हम कह सकते हैं प्लांट्स में जो सेल वॉल होगी वो सेल्यूलोज एंड हेमी सेल्यूलोज से बनी हुई होगी, ठीक है। ये पॉइंट हो गया, ये हो गया, ये हो गया। फोर्थ पॉइंट की तरफ हम चले तो यहाँ पर बोला गया है कि जो इनका मैकेनिकल एंड कंडक्टिंग एलिमेंट है वो इनमें एब्सेंट होगा थैलोफाइट्स में। अब इनका कंडक्टिंग एलिमेंट कौन है, मैकेनिकल एलिमेंट कौन है, मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ बेटा। मैंने टिश्यू बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाया है, मुझे आंसर चाहिए इसका, ठीक है। इनमें एब्सेंट होंगे कंडक्टिंग एलिमेंट, मुझे जल्दी से बताओ कि थैलोफाइट्स में कंडक्टिंग एलिमेंट कौन है जो एब्सेंट है। उसके बाद हम चलते हैं फिफ्थ पॉइंट की तरफ। यहाँ पर सेक्स ऑर्गन्स की बात करें हम तो सिंपल होता है, सिंगल सेल्ड होता है। थैलोफाइट्स में जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है वो सिंगल सेल्ड होगा, सिंगल सेल से मिलकर बना हुआ होगा और कैसा होगा, उसकी स्ट्रक्चर बहुत सिंपल होगी। And there is no embryo formation, यहाँ पर एम्ब्रियो का फॉर्मेशन नहीं होता है आफ्टर फर्टिलाइजेशन, ठीक है। फर्टिलाइजेशन के बाद कभी भी एम्ब्रियो का फॉर्मेशन नहीं होगा थैलोफाइट्स में। और लास्ट पॉइंट बोला गया है the plant body of a thallophyte is not differentiated into leaf, stem and root. That is clear, crystal clear, बिल्कुल। ये थैलोफाइट से पूरा थैलोफाइट्स मैंने यहाँ कंप्लीट करवा दिया है, डायग्राम आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, ये एल्गी के डायग्राम है। अब हम आगे चलते हैं सेकंड ब्रायोफाइट की तरफ, ठीक है। ब्रायोफाइटा की बात करें बेटा, हमारा सेकंड डिवीजन है ब्रायोफाइटा। यहाँ पर बोला गया है जो इसके एग्जाम्पल है दैट इज मोसेस, लिवरवर्ट्स, ये सब इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे, ठीक है। हॉर्नवर्ट्स, ये देखो यहाँ पर दिख रहे होंगे, ये मोसेस है, ये लिवरवर्ट है, ये हॉर्नवर्ट है, ठीक है, ऐसे हमने देखे होंगे। तो यहाँ पर ब्रायोफाइटा की हम बात करें तो रूट, स्टेम और लीफ में ये प्लांट्स डिफरेंशिएटेड होंगे, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, वैस्कुलर सिस्टम अभी भी एब्सेंट है। तो यहाँ पर बोला गया है कि एग्जिबिट एम्ब्रियोनिक कंडीशन मेल, हम यहाँ पे बात करेंगे मेल गैमेट की तो दैट इज एंथ्रेडियम होगा, और फीमेल की बात करेंगे हम तो वो होगा आर्कीगोनियम। क्या होगा, मेल एंथ्रीडियम और फीमेल की हम बात करेंगे तो आर्केगोनियम, ठीक है। फिर उसके बाद हम बात करें यहाँ पर फ्लैजिलेटेड, इनकी बॉडी जो होगी वो कैसी होगी, फ्लैजिलेटेड स्पर्म होंगे उसमें, ठीक है। स्विम कर सकते हैं इजीली वाटर में, वाटर में स्विम कर सकते हैं ये प्लांट्स, ठीक है। और उसके बाद बोला गया नो वैस्कुलर टिश्यू, यहाँ पर कोई भी वैस्कुलर टिश्यू एब्सेंट, यहाँ पर कोई भी वैस्कुलर टिश्यू प्रेजेंट नहीं होगा, वैस्कुलर सिस्टम एब्सेंट होगा, वाटरी फ्लैश होगा। एग्जाम्पल की हम बात करेंगे इनकी कैलोरीज, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर ये जो प्लांट्स हैं इनमें लिग्निन प्रेजेंट नहीं होता है, क्यों? क्योंकि वैस्कुलर ही प्रेजेंट नहीं है अभी, ठीक है, तो लिग्निन भी इनमें प्रेजेंट नहीं होगा। ये हो गया हमारे ब्रायोफाइट्स। यहाँ पर अभी भी वैस्कुलर सिस्टम नहीं आया है, लेकिन रूट, स्टेम और leaf, root, root, stem and leaf में क्या होगी, बॉडी जो है बॉडी डिफरेंशिएट होगी, ठीक है, रूट, स्टेम और लीफ में बॉडी डिफरेंशिएटेड हो जाएगी। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टेरिडोफाइट्स की। बेटा टेरिडोफाइट्स में क्या होगा, रूट, स्टेम और लीफ में तो डिफरेंशिएटेड हो ही गई थी हमारे पिछले ब्रायोफाइटा में। अब टेरिडोफाइटा में एक एडवांस फीचर जो आया है वो है क्या, वैस्कुलर सिस्टम का। ठीक है, ध्यान दो पढ़ाई में, ध्यान, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट बोला गया है life cycle is heterologous diplo haplontic type की होती है। ठीक है, मतलब डिप्लो हैप्लॉन्टिक की बात करेंगे, इसका जब फर्स्ट जनरेशन होगा तो वो हैप्लॉइड स्पोर फॉर्म करेगी, लेकिन सेकंड जनरेशन में ये डिप्लॉइड स्पोर्स को फॉर्म करने लग जाएगी। ठीक है, फिर हम बात करेंगे सेप्रोफिटिक या saprophyte is the dominant plant body while gametophyte is a small simple called prothallus. इनकी जो बॉडी होगी प्रोथैलस की जैसी होगी, दिख रहा है यहाँ पे टेरिडोफाइट्स की। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे क्या होगा, स्पोरोफाइट्स जो होते हैं has true root stem and leaf. इनके पास ट्रू रूट होगी, ट्रू स्टेम होगी एंड ट्रू लीफ होगी। इजीली हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये रूट है इनकी, यहाँ पे दिख रही है, ये रूट है, ये इनके स्टेम है, ठीक है, और ये इनकी लीफ है, ये दिख रही है छोटी छोटी यहाँ पे, ये क्या है इनकी लीफ है। क्लियर है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अब हम बात करेंगे कि यहाँ पर वाटर वैस्कुलर सिस्टम आ गया लेकिन कंप्लीटली बना हुआ नहीं है। तो देखो यहाँ पर कैसे होगा, इन जाइलम की हम बात करें तो ट्रैकिया क्या होंगे, ट्रैकिया और वेसल्स एब्सेंट होंगे। ठीक है, और फ्लोएम में हम बात करें तो कंपेनियन सेल्स एब्सेंट होगी, मतलब कंप्लीटली अभी वैस्कुलर सिस्टम आ चुका है लेकिन कंप्लीटली डेवलप्ड नहीं है। इनमें क्या होगी, कंपेनियन सेल्स एब्सेंट होगी, वेसल्स एब्सेंट होगी और ट्रैकिड्स एब्सेंट होंगे। ठीक है, फिर हम बात करें स्पोर्स डेवलपमेंट की, तो spore develop in sporangia, spores का जो डेवलपमेंट होगा वो स्पोरेंजिया में होगा, आर होमोस्पोरस और हेटेरोस्पोरस हो सकती है इनकी कंडीशन। फिर बोला गया है कि sporangia are produce in groups. ठीक है, स्पोरेंजिया जो होते हैं स्पोरोफाइट्स को या स्पोरोफिल्स को ग्रुप्स में प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, ये हो गए हमारे टेरिडोफाइट्स के कैरेक्टर्स। अब नेक्स्ट जो हमारा यहाँ पर डिवीजन आएगा दैट इज जिम्नोस्पर्म। ठीक है, क्योंकि हमारे तीन डिवीजन तो यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। फर्स्ट जो हमारा हुआ थैलोफाइट्स, जिसमें रूट, स्टेम और लीफ डिफरेंशिएटेड नहीं थे। सेकंड हमने बात की ब्रायोफाइट्स की, ब्रायोफाइट में रूट, स्टेम और लीफ जो थे वो डिफरेंशिएटेड थे लेकिन वैस्कुलर सिस्टम एब्सेंट था। फिर थर्ड हमने बात की किसकी, टेरिडोफाइट की, तो रूट, स्टेम और लीफ ट्रू थे लेकिन जो वाटर वैस्कुलर सिस्टम था वो भी प्रेजेंट था, बट वहां पर कंपेनियन सेल्स, ट्रैकिड्स और वेसल्स एब्सेंट थे। ठीक है, अब हम बात करते हैं जिम्नोस्पर्म की। फोर डिवीजन हमारा यहाँ पर हो गया जिम्नोस्पर्म। तो यहाँ पर बोला गया इंट्रोडक्शन में देखो, जिम्नोस्पर्म्स का मतलब क्या होता है? जिम्नो मतलब नेक्ड, ठीक है, जिनमें नेक्ड सीड हो उनको हम बोलते थे जिम्नोस्पर्म, ठीक है। फ्रॉम द ग्रीक, ये ग्रीक से लिया गया है, जिम्नोज मतलब नेकड और स्पर्म मतलब सीड। जो इसका सीड होगा वो कैसा होगा? नेकड, मतलब कि उसके ऊपर कोई कवरिंग नहीं होगी। फिर बोला गया है मोर एडवांस देन फर्न्स, जो फर्न्स होते हैं उनसे ज़्यादा एडवांस है, लेकिन do not have spores, they have seeds. इनके पास स्पोर्स नहीं होते, इनके पास क्या होंगे? सीड होंगे। लेकिन फर्न्स के पास भी तो क्या होता है, फर्न्स से एडवांस है, लेकिन फर्न्स में क्या होगा, स्पोर का फॉर्मेशन हो जाता है, लेकिन यहाँ पर स्पोर फॉर्मेशन नहीं होगा, यहाँ पर सीड बनेंगे। फिर बोला गया the seeds of the gymnosperms lack a protective enclosure, मतलब यहाँ पर कोई भी प्रोटेक्टिव एनक्लोजर एब्सेंट होगा। यही तो बोला गया है, seed of the gymnosperm lack मतलब नहीं होगा, मतलब सीड के ऊपर कोई भी कवरिंग नहीं होगी। अनलाइक फ्लावरिंग प्लांट्स जो होते हैं which have flowers and fruits. Clear. फिर बोला गया एग्जाम्पल के लिए जिम्नोस्पर्म में कॉनिफर्स, पाइन ट्रीज जो होंगे वो जिम्नोस्पर्म में आ जाएंगे, साइकेट्स जो है वो भी जिम्नोस्पर्म में आ जाएंगे, गिंको, ये सब क्या है जिम्नोस्पर्म्स के एग्जाम्पल है। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं, ये देखो कुछ ऐसे हम लोगों ने देखे होंगे, कई बार हम जाते हैं रोड पे तो यहाँ पर ऐसे ये प्लांट्स लगे हुए रहते हैं, ठीक है। इन प्लांट्स में क्या होती है, सिर्फ लीफ लीफ आती है, फ्लावर नहीं आते हैं, ठीक है। इनकी जो लीफ होती है बहुत ज़्यादा क्या होती है, यहाँ से चुभ जा चुभने वाली होती है, ठीक है, ये ऐसे इनकी लीफ होती है, बट इनमें कभी भी फ्लावर नहीं, यहाँ पर फ्लावर नहीं आएंगे अभी, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अब जिम्नोस्पर्म हो गया, अब हम बात करेंगे एंजियोस्पर्म की, ठीक है। एंजियोस्पर्म की बात करें बेटा तो यहाँ पर क्या होगा, एंजियोस्पर्म जो होते हैं कवर्ड सीड होते हैं, इनके ऊपर सीड की कवरिंग प्रेजेंट होगी। और यहाँ पर बोला गया है हैव फ्लावर्स, इनके पास फ्लावर भी प्रेजेंट होगा। हैव फ्रूट विद सीड, इनके पास जो सीड जो होगा उसके ऊपर फ्रूट भी प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो ये सीड बियरिंग प्लांट हो गए हमारे। फिर बोला गया है कि लाइव एवरीवेयर डोमिनेंट प्लांट्स जो होते हैं वर्ल्ड में, ठीक है, वो यहाँ पर 260,000 स्पीशीज है, जिनमें से 88% ऑफ प्लांट किंगडम के अंदर प्लेस की गई है। फिर बोला गया कि एंजियोस्पर्म्स जो हैं are the most successful and advance plant on earth. Earth के ऊपर सबसे एडवांस जो प्लांट है वो हमारे एंजियोस्पर्म है, ठीक है। एंजियोस्पर्म को फिर हम फर्दरली डिवाइड करते हैं बेटा दो ग्रुप्स में, दैट इज मोनोकॉट और डायकॉट, ठीक है, मोनोकॉट और डायकॉट। अब हम देखते हैं मोनोकॉट और डायकॉट की बात। मोनोकॉट और डायकॉट बेटा वो होते हैं, मोनोकॉट जिनमें सिंगल कॉटिलिडॉन हो, उनके सीड, उनका जो सीड हो वो सिंगल कॉटिलिडॉन का हो, लेकिन डायकॉट में क्या होंगे, दो कॉटिलिडॉन होंगे सीड में। अब एक बार इनके डिफरेंसेस देखो, मैंने यहाँ पे कुछ डिफरेंसेस दिए गए मोनोकॉट और डायकॉट के, मैं इनको समझाती हूँ कैसे इनमें मोनोकॉट में और डायकॉट में कैसे हम डिफरेंशिएट कर सकते हैं एंजियोस्पर्म को।
चलो देखो बेटा, मोनोकॉट्स और डाइकॉट्स की बात करें, मोनोकॉट्स का मतलब सिंगल कॉटिलेडॉन, सिंगल कॉटिलेडॉन या कॉट बोल देंगे, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, ये देखो ये सीड हमें दिख रहा है एक ही कॉटिलेडॉन से मिलकर बना हुआ है, ठीक है, सिंगल कॉटिलेडॉन। लेकिन यहाँ पर हम बात करें, ये देखो यहाँ पे दिख रहा है ये टू कॉटिलेडॉन है, एक ये रहा और एक ये रहा। जैसे हम पी की बात करें, पी मटर की, मटर को तुमने देखा होगा दो कॉटिलेडॉन होते हैं उसमें, चने को देखा होगा, चने में भी दो कॉटिलेडॉन होते हैं, दाल में देखा होगा, मूंगफली में देखा होगा, ये सब क्या है, डाइकॉटिलेडॉन है, ठीक है, या डाइकॉट्स बोलते हैं हम उनको। यहाँ पर हम बात करेंगे मोनोकॉट्स में जो फ्लावर पार्ट्स होंगे, फ्लावर के जो पार्ट्स होंगे ये ऐसे, इनमें क्या होंगे बेटा, ऐसे थ्रेड्स निकले हुए होंगे। देखो यहाँ से थिक है ना ये, ये ऐसे थ्रीज होंगे, ठीक है, लेकिन यहाँ पर ऐसे राउंडेड होंगे थोड़े, और जो फ्लावर के पार्ट होंगे वो यहाँ पर फाइव होंगे, यहाँ थ्री के पैटर्न में होंगे या फाइव के पैटर्न में होंगे, थ्री सिक्स नाइन ऐसे पैटर्न में होंगे यहाँ पे, लेकिन ये जो होंगे वो फाइव टेन इसके पैटर्न में होंगे। क्लियर है। फिर इनकी लीफ के वेनेशन की बात करें तो यहाँ पे पैरेलल होगा इनका वेनेशन, ये ऐसे पैरेलल तुमने देखा होगा मोनोकॉट्स में ऐसे पैरेलल वेनेशन होता है, ठीक है, ग्रासेस में देख लेना। फिर हम बात करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर इनका रेटिकुलेट वेनेशन होगा, ये ऐसे वेन प्रेजेंट होगी उसमें ऐसे बीच बीच में पीपल का देखा है पत्ता, पीपल के पत्ता, बरगद का पत्ता, ठीक है, उनमें ऐसे वेनेशन प्रेजेंट होता है, ठीक है। लीफ का जो वेनेशन होगा वो नाइन वो रेटिकुलेट होगा। फिर हम बात करेंगे इनके पॉलन ग्रेन्स की, तो पॉलन ग्रेन्स जो है हैज वन पोर और फ्यूरो, यहाँ पर फरो मतलब यहाँ पर क्या होगा कि जो इनके पूरे जो इनके पॉलन ग्रेन्स है उनमें सिंगल क्या होगा, यहाँ पे एक सिंगल ही पोर होगा। लेकिन जब हम बात करेंगे डाइकॉट्स की तो यहाँ पर बहुत सारे मेनली थ्री पोर्स होते हैं, ठीक है, तो वन से ज्यादा पोर्स अगर हुए तो वो डाइकॉट्स है, हम ऐसे पता लगा सकते हैं। अब हम बात करें मोनोकॉट्स और डाइकॉट्स के वैस्कुलर सिस्टम की, तो मोनोकॉट्स का वैस्कुलर सिस्टम जो होगा बेटा वो स्कैटर्ड फॉर्म में होगा, बिखरा हुआ होगा। वैस्कुलर बंडल्स जो होते हैं वो जाइलम और फ्लोएम के बिखरे हुए होते हैं, ठीक है, vascular bundle throughout stem ground tissues, ठीक है। लेकिन डाइकॉट्स की हम बात करेंगे तो यहाँ पर एक पूरी की पूरी लाइनिंग में प्रेजेंट है, ये देख लो यहाँ पर पूरे के पूरे एक रिंग में प्रेजेंट है पूरा वैस्कुलर सिस्टम। ये रिंग है, ये वैस्कुलर सिस्टम है, ये जाइलम एंड फ्लोएम के बंडल्स पड़े हुए हैं, ये दिख रहा होगा हमें जाइलम एंड फ्लोएम का बंडल, ठीक है। तो यहाँ पर रिंग में प्रेजेंट होंगे या स्कैटर्ड फॉर्म में प्रेजेंट होंगे, इससे भी हम बोल सकते हैं कि ये मोनोकॉट है और ये डायाकॉट है, ठीक है, ये रिंग में प्रेजेंट होंगे। क्लियर है। ये हो गया मोनोकॉट, डायाकॉट, हमारा हो गया जिम्नो, एंजियो, टेरिडोफाइट, थाइलोफाइट और ब्रायोफाइट, पूरा कंप्लीट हो गया प्लांट किंगडम। अब हम बात करते हैं एनिमल किंगडम की। एनिमल किंगडम के हम कुछ फीचर्स यहाँ पे डिस्कस करेंगे, देन उसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम इसको कंटिन्यू करेंगे। बेटा एनिमल किंगडम की हम बात करें तो एनिमल किंगडम जो है हमारा बहुत वास्ट किंगडम है, और एनिमल किंगडम के अंदर ही एनिमल्स, हम जो है वो एनिमल किंगडम के ही अंदर कंसीडर किए जाते हैं, ठीक है। एनिमल किंगडम की हम बात करें तो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन, यहाँ पर कुछ बेसिस या कुछ कंडीशंस हैं जिनके बेसिस पर जो एनिमल किंगडम है उसको फर्दरली डिवाइड किया गया है फाइलम्स में। तो यहाँ पर कुछ हम देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें इन्होंने ली है। फर्स्ट जो इन्होंने लिया है that is organisation and differentiation of cell. Second बोला गया है बॉडी सिमेट्री, फिर बोला गया है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट, फोर्थ बोला गया है formation of body cavities and vascular system. अब एक एक पॉइंट को समझते हुए चलते हैं हम। फर्स्ट बोला गया है बेटा organisation and differentiation of cell. जो सेल है, ठीक है, मतलब कि हम बात करेंगे किंगडम एनिमेलिया में पॉरीफेरा से कॉर्डेट्स तक की, ठीक है। तो पॉरीफेरा के एनिमल्स को जब हम कॉर्डेट्स वाले एनिमल्स से क्या करें, कंपेयर करके देखें, तो पॉरीफेरा के जो एनिमल्स है वो सेलुलर लेवल पे ऑर्गेनाइजेशन करते हैं, लेकिन कॉर्डेट्स के जो मेंबर है वो पूरा ऑर्गन सिस्टम लेवल पे ऑर्गेनाइजेशन करते हैं। तो यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन की बात कैसे हो जाएगी, सेल के बेसिस पे, टिश्यू के बेसिस पे, cellular level of organisation, tissue level of organisation, organ system, organ, organism, ठीक है। फिर हम बात करेंगे बॉडी सिमेट्री। बेटा बॉडी सिमेट्री की हम बात करें तो बॉडी सिमेट्री भी जो है बायलेटरल हो जाएगी, रेडियल हो जाएगी, ठीक है। वो हम आगे समझेंगे कैसे बायलेटरल होगी, कैसे रेडियल होगी। अगर बायलेटरल की हम बात करेंगे, किसी भी ऑर्गेनिज्म को हम एक एक्सिस से अगर दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हैं तो वो हमारी बायलेटरल सिमेट्री हो जाएगी, ठीक है। रेडियल सिमेट्री जो किसी भी एक्सिस से काट लो, ठीक है। थर्ड हम बात करेंगे एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट की। एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में हम जर्मिनल लेयर की, जर्म लेयर की बात करेंगे, एक्टोडर्म, एंडोडर्म, मीजोडर्म, ठीक है। जो एक्टोडर्म और एंडोडर्म जिनमें प्रेजेंट होगी उनको डिप्लोब्लास्टिक बोलेंगे, जिनमें एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म तीनों जर्मिनल लेयर प्रेजेंट है उनको हम ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स बोलेंगे, ठीक है। फिर हम बात करेंगे formation of body cavity and vascular system की, ठीक है। तो वैस्कुलर सिस्टम और बॉडी कैविटीज की बात करें बेटा, तो जिनमें बॉडी कैविटी प्रेजेंट होती है उनको हम सीलोमेट बोलते हैं। यहाँ पे सीलोम के बेसिस पे बात करेंगे तो acoelomate, coelomate, pseudocoelomate, eucoelomate, ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो इसके बाद एनिमल किंगडम जो है बेटा हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए इतना बहुत है। Have a nice day, best of luck exam के लिए अच्छे से पढ़ाई करो और नेक्स्ट क्लास में जल्दी आना, क्योंकि नेक्स्ट क्लास जो होगी उसमें क्विज भी करवाऊंगी मैं और पूरा का पूरा एनिमल किंगडम डिस्कस करूंगी, ठीक है। Have a nice day, best of luck, let's crack it.